आज हम बात करेंगे Gnathostomes के बारे में और ओरिजिन ऑफ teeth के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं origin of bones and teeth के बारे में कि जाज जो थी उसकी डेवलपमेंट कैसे हुई थी vertebrates में। सबसे पहले तो मैं जाज के बारे में आपको बताऊंगी कि the advent of jaws was most impactful event in vertebrate history. ये बहुत ही एक इम्पैक्टफुल इवेंट था वर्टिब्रेट में कि उनमें जाज की डेवलपमेंट स्टार्ट हुई। The bones for jaws is already present in the bodies of primitive fish. जितनी भी प्रिमिटिव फिशेस थीं उनमें जो बोन्स थीं जाज के लिए वो ऑलरेडी प्रेजेंट थी। उसके अलावा जो वर्टिब्रेट हैं उसमें इंटीरियर गिल आर्चेस भी मौजूद थी और वो इंटीरियर गिल आर्चेस जो थीं वो क्या करती थीं, वो सपोर्ट प्रोवाइड करती थीं। अब इनमें मॉडिफिकेशन कैसे हुई, इनमें जो बोन्स थीं उनकी मॉडिफिकेशन कैसे हुई, वो हम इसमें देखते हैं कि वो किस तरह हुई। सबसे पहले वर्टिब्रेट की देखेंगे कि जो लैम्प्रेज थे पहले था, जो पहले वर्टिब्रेट्स थे उसमें हमने मिनरलाइजेशन की कोई बात नहीं पढ़ी थी। हमने vertebrates में ये पढ़ा कि वर्टिब्रेट का जो स्केल्टन है वो एक मिनरलाइज्ड कार्टिलेज से मिलके बना हुआ है और ये मिनरलाइजेशन कब बिगिन हुई, जब लैम्प्रे जो थे वो डाइवर्स हो गए, लैम्प्रेज में जो है वो Diversity आ गई। उसके बाद से जितने भी vertebrates थे उनमें मिनरलाइजेशन जो है बोन में अपीयर होना शुरू हो गई। The vertebrate endoskeleton become fully mineralized much later after lamprey. उसके अलावा जो टुडे जार वर्टिब्रेट हैं या हम कहते हैं ग्नैथोस्टोम, ग्नैथोस्टोम का क्या मतलब है, जा माउथ। जो ग्नैथोस्टोम है इसका मतलब है दे बेयरिंग जा, इनमें जास मौजूद है। Gnathostome must have might have evolved from skeletal support for, for the pharyngeal slits. अब इसमें हम एक डायग्राम देखते हैं कि जाज जो हैं वो कैसे बने, इसमें जो एवोल्यूशन इनकी किस तरह हुई। ये आपको डायग्राम जो नज़र आ रही है इसमें ये जो गिल स्लिट्स हैं ये एक रो की फॉर्म में अरेंज हुए हुए हैं। इसमें आपको गिल आर्चेज जो हैं वो भी सेपरेट नज़र आ रही हैं और ये सारी जो हैं वो जो वर्टिब्रेट का माउथ है उसकी तरफ ओपन हुई हुई हैं। Each arch has a hinge at the angle of V. अब ये जो गिल आर्चेज हैं ये वर्टिब्रेट को सपोर्ट भी प्रोवाइड करती हैं, उसके जो स्केलेटन है उसको भी सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं। अब इसमें क्या हुआ कि ये जो इंटीरियर गिल आर्चीज़ हैं, इसमें क्या हुआ कि वो जो दो थीं, जो दो गिल आर्चीज़ थीं वो मॉडिफाई होना शुरू हो गई, वो फ्यूज़ हुई वर्टिब्रेट के स्कल के साथ और उन्होंने पहला जा बनाया। They form the first jaw. But the evolutionary leap didn't have immediate benefit. Jawfish only diversified later Silurian and become dominant during Devonian period, and it became a 350 million years later. इसमें क्या है कि ये जो जा हुआ, जो जा अपीयर हुआ, किसकी वजह से? गिल आर्चेस की मॉडिफिकेशन की वजह से वो लेट डिवोनियन पीरियड में हुआ और वो था 430 से 380 मिलियन ईयर्स अगो के दरमियान का जो पीरियड था। अब इसमें सक्सेसफुली आप देख रहे हैं इस डायग्राम में कि जो आपको रेड और ग्रीन नज़र आ रही है गिल स्लिट, गिल, इसमें क्या हुआ कि ये जो गिल स्लिट है ये इस स्कल के साथ फ्यूज़ होना शुरू हो गई। अब ये आप देख रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, यहाँ पर देखें जा मौजूद नहीं है, उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पर देखें यहाँ पे आपको जाज नज़र नहीं आ रहे। उसके बाद जब इनकी मॉडिफिकेशन स्टार्ट हो गई स्कल के साथ, ये ग्रीन देखें इसने मॉडिफिकेशन स्टार्ट हुई और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जाज आपको वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहे हैं। अब इसमें जब ये जाज बने तो इसमें कुछ जो अर्लीस्ट ग्नैथोस्टोम थे, फोसल रिकॉर्ड के मुताबिक जो अर्लीस्ट ग्नैथोस्टोम थे उनको हम कहते हैं प्लैकोडर्म्स, यानी कि the earliest gnathostome in the fossil record are an extinct lineage of armored vertebrates. अब इसमें हम लीनिएज किसको कह सकते हैं कि जो इनहेरिट प्रॉपर्टीज़ हैं उनको हम लीनिएज बोलते हैं, कि जो अर्लीस्ट ग्नैथोस्टोम थे उनको हम प्लैकोडर्म बोलते हैं। उसके अलावा एक और वर्टिब्रेट का ग्रुप हुआ इवॉल्व, उसको हम कहते हैं कैंथोडियंस। एक तो आप प्लैकोडर्म्स, एक था कैंथोडियंस। जो अर्ली ग्नैथोस्टोम था उसको हम प्लैकोडर्म कह रहे हैं, उसके बाद का जो ग्रुप था वर्टिब्रेट का उसको हम अकेंथोडियंस बोलते हैं। उसके बाद कुछ और करेक्टर्स की अगर हम बात करें ग्नैथोस्टोम्स में तो कुछ और मेजर कॉमन करेक्टर्स हैं। उसमें सबसे पहले हॉक्स जीन्स की डुप्लीकेशन हुई। अब हॉक्स जीन्स क्या है? ये होम्योबॉक्स जीन का एक सबसेट है। Hox gene, Hox gene is a subset of a homeobox genes. अब हॉक्स जीन जो है ये क्या काम करता है? It specify regions of body plan of an embryo along head to tail axis. अब एक हमारे पास ऑर्गेनिज्म है, एक वर्टिब्रेट है, उसके जो बॉडी प्लान है उसको किस रीजन पे होना चाहिए उसको स्पेसिफाई कौन करता है? उसको हॉक्स जीन स्पेसिफाई करती हैं, उसके हेड से लेके उसके टेल रीजन्स तक। तो इसमें जो करेक्टर्स थे ग्नैथोस्टोम में, उसमें हॉक्स जीन का एडिशन हुआ। इसके अलावा उसका जो फोर ब्रेन था वो जो इसका इनलार्ज फोर ब्रेन था उसमें क्या हुआ, उसमें इन्हेंस हुआ, उसमें वो स्मेल कर सकते थे, वो देख सकते थे। नेक्स्ट इक्वेटिक ग्नैथोस्टोम। अब अगर हम इक्वेटिक ग्नैथोस्टोम की बात करें तो इसमें क्या हुआ, इसमें एक लेटरल लाइन सिस्टम जो है उसकी डेवलपमेंट हुई। अब लेटरल लाइन सिस्टम एक एडिशनल करेक्टर्स था ग्नैथोस्टोम में। अब इसमें लेटरल लाइन सिस्टम क्या है? लेटरल लाइन सिस्टम आप कह सकते हैं कि which is sensitive to vibration. अब सेंसिटिव टू वाइब्रेशन का क्या मतलब है? जैसे एक फ़िश है, उसके आई है उसके पास, वो अपनी आँख से सामने की चीज़ तो देख सकती है, लेकिन अपने आसपास होने वाली चीज़ों को वो नहीं देख सकती। अब उसकी बॉडी के अंदर कुछ एक लाइन में सेंस ऑर्गन्स मौजूद होते हैं। अब वो जो सेंस ऑर्गन्स हैं उनका क्या काम होता है कि वो उसके आसपास अगर कोई ख़तरा है या कोई प्रीडेटर आया है तो उसको वो उन सेंस ऑर्गन्स की मदद से डिटेक्ट कर सके। तो ये कहलाता है लेटरल लाइन सिस्टम कि कुछ सेंस ऑर्गन्स मौजूद हैं एक वर्टिब्रेट की बॉडी के अंदर, एक फ़िश की बॉडी के अंदर। ये लेटरल लाइन सिस्टम जो है वो फिशेस में मौजूद होता है और वो जो सेंस ऑर्गन्स हैं उनका क्या काम होता है कि वो प्रीडेटर को डिटेक्ट कर सकता है। अब हम ग्नैथोस्टोम की बात कर रहे हैं। अब हमने जास की एवोल्यूशन भी देख ली कि जास की एवोल्यूशन भी हो गई। तो अब क्या हुआ कि जब जास की एवोल्यूशन भी हो गई, ग्नैथोस्टोम जो है, अब इसमें जो मेजर इसके अंदर आते हैं वो हैं Chondricthyes। अब Chondricthyes की बात करें तो इसमें जो मोस्ट और बिगेस्ट सक्सेसफुल वर्टिब्रेट जो आते हैं वो हैं Sharks हैं, Rays हैं। उसके अलावा Rays और Sharks के अदर जो रिलेटिव्स हैं वो सारे Chondricthyes में आते हैं। अब Chondricthyes क्या है? कॉन्ड्रिक का मतलब है कार्टिलेज। अब इसमें जो Chondricthyes हैं इनका जो स्केलेटन है वो कार्टिलेज से मिलकर बना हुआ है। उसके अलावा the cartilaginous skeleton evolved secondarily from an ancestral mineralized skeleton. ये हम पहले बात कर चुके हैं इसके बारे में। ओरिजिन ऑफ बोन्स और teeth जब हमने पढ़ा उसमें हमने मिनरलाइज्ड स्केलेटन की बात की है। उसके अलावा जो लार्जेस्ट और मोस्ट डाइवर्स ग्रुप है Chondricthyes के, उनमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं? उसमें Sharks आती हैं, उसमें Rays आती हैं, उसमें स्केट्स आती हैं। अभी आपको एक डायग्राम नज़र आ रही है। जो सबसे पहली डायग्राम है वो किसकी है? ये वाली डायग्राम किसकी है? ये है शार्क की, ब्लैक टिप रीफ शार्क। इसमें ये इसके पेक्टोरल फिन्स हैं और ये इसके पेल्विक फिन्स हैं। अगर हम शार्क की बात करें, कुछ इसके करेक्टर्स को अगर हम देखें तो इसकी बॉडी जो है वो स्ट्रीम लाइन होती है, जो शार्क है। अब इसके जो पेक्टोरल और पेल्विक फिन्स हैं, इनका क्या काम है हम ये देख लेते हैं। जो शार्क के जो कॉडल फिन है, ये ये जो आप इसकी टेल देख रहे हैं, इसको हम कह रहे हैं कि क्या है, ये कॉडल फिन है। जो कॉडल फिन है इसका क्या काम है कि वो फ़िश को फॉरवर्ड मूव करने में मदद करती है। ये जो कॉडल फिन है ये फ़िश को फॉरवर्ड मूव करने में हेल्प करेगी। उसके अलावा हम बात करते हैं इसके डॉर्सल फिन्स की। अब जो इसके डॉर्सल फिन्स हैं वो क्या काम करते हैं, <clears throat> जो इसके डॉर्सल फिन्स हैं वो they function mainly as a stabilizers. अब स्टेबलाइज़र क्या है कि फ़िश का जो तवाज़न है उसको बरकरार रखने में डॉर्सल फिन्स काम करते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं उसके पेक्टोरल की और पेल्विक फिन्स की। अब पेल्विक और पेक्टोरल की अगर बात करें, हम पेक्टोरल कह रहे हैं इसके फोर और पेल्विक हाइंड को, hind fins, fore fins and hind fins. अब इसके पेक्टोरल और पेल्विक फिन्स की बात करें तो इसका क्या फंक्शन है कि जब जो शार्क है वो स्विम कर रही होगी तो उस दौरान ये उसको लिफ्ट प्रोवाइड करेंगे। ये दोनों आपको नज़र आ रहे हैं पेक्टोरल और पेल्विक फिन्स, इन्होंने इसको लिफ्ट प्रोवाइड करनी है। उसके बाद जो है इसमें हम बात करते हैं ब्यानसी की, जो सबसे मेन चीज़ है कि जो शार्क का लीवर है हम बात कर रहे हैं, उसके अंदर बहुत ज़्यादा अमाउंट में ऑयल जो है वो स्टोर हो जाता है। अब जो वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में ऑयल स्टोर हो जाता है तो उससे क्या होता है कि वो उसकी ब्योंसी को गेन करता है, उसकी ब्योंसी को बढ़ाता है। अब ब्योंसी क्या है? The ability to float in water. अगर तो जो है क्या हो जाए, अगर ये स्विमिंग ना करे तो ये सिंक करना शुरू कर देती है। उसके अलावा जो कुछ Sharks हैं और कुछ स्केट्स हैं, जो Sharks और स्केट्स हैं, इनका क्या काम होता है कि ये जो है समटाइम्स रेस्ट करने के लिए सी फ्लोर पे आ जाती हैं और वहाँ पे आके ये क्या करती हैं कि ये अपने मसल्स को, जो जास के मसल्स हैं उनको और अपने फेरेंक्स को इस्तेमाल करती हैं वाटर को पंप करने में over the gills. They use their muscles and jaws to pump water over the gills. आपको ये एक और डायग्राम भी नज़र आ रही होगी, इस पर भी अभी हम बात करते हैं। ये ये है रे की डायग्राम। उसके अलावा ये आपको रेड फिश की डायग्राम नज़र आ रही है। अभी हम पहले इस शार्क के जो करेक्टरिस्टिक्स हैं उनको कंप्लीट कर लेते हैं। हमने शार्क की पेल्विक फिन की, उसके कॉडल फिन की, उसके पेक्टोरल फिन की बात कर ली। अब हम शार्क अगर बॉडी के हिसाब से देखें तो उसकी स्ट्रीम लाइन बॉडी है और ये स्विफ्ट स्विमर्स होते हैं।
उसके अलावा ये कार्निवोर्स होते हैं। कुछ जो Sharks होती हैं वो प्लांकटन वगैरह को भी खाती हैं, लेकिन कुछ Sharks जो हैं कार्निवोर्स को खाती हैं। इनके जो jaws हैं वो बहुत पावरफुल होते हैं और बहुत ज़्यादा इनके जो teeth हैं वो शार्प होते हैं कि एक जो लार्ज एनिमल्स होता है, उस जो लार्ज एनिमल होता है उसको छोटे छोटे टुकड़ों में ये तकसीम कर सकती हैं। उसके अलावा जो इनके teeth हैं वो एक रो में अरेंज हुए हुए होते हैं। लेकिन इनके अगर डाइजेस्टिव ट्रैक की बात करें तो इसका डाइजेस्टिव ट्रैक जो है वो उसका जो सरफेस एरिया वो इतना ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं होता। अब उसके सरफेस एरिया को इंक्रीज़ करने के लिए इनमें स्पाइरल वॉल मौजूद है। जो इंटेस्टाइन है उसमें एक स्क्रू के जैसी एक चीज़ मौजूद है जिसको स्पाइरल वॉल्व कहते हैं। अब वो जो स्पाइरल वॉल्व क्या है कि वो उसके जो डाइजेस्टिव सरफेस का एरिया है उसको इंक्रीज़ करती है। जब वो डाइजेस्टिव सरफेस का एरिया इंक्रीज़ हो जाता है तो उससे क्या होगा कि उसमें जो खुराक है उसकी वो आसानी से आ जाएगी, क्योंकि हमने कहा कि उसका शॉर्ट डाइजेस्टिव ट्रैक है तो उसको इंक्रीज़ करने के लिए इसमें स्पाइरल वॉल्व मौजूद होते हैं। उसके अलावा इनकी एक्यूट सेंसेस हैं। अब एक्यूट सेंसेस क्या हैं कि जो Sharks हैं वो उनका शार्प विजन है, वो बहुत दूर तक देख सकती हैं, उनको बहुत आसानी से नज़र आ जाता है, लेकिन इन ये कलर को डिस्टिंग्विश नहीं कर सकती, इनको ये नहीं पता चलता है कि ये कौन सा कलर है। Shark sharp vision but can not distinguish colours. इसके अलावा इसके जो नॉस्ट्रल्स हैं Sharks के, जो हम एक्वेटिक शार्क की बात कर रहे हैं, एक्वेटिक vertebrates की बात कर रहे हैं, अगर इनके नॉस्ट्रल्स की बात करें तो वो स्मेलिंग के लिए काम करते हैं और ब्रीथिंग के तौर पे काम करते हैं। उसके अलावा अब हम बात करते हैं कि जो शार्क है इसके पास एयर मौजूद नहीं होता है, इसके पास एयर ड्रम्स मौजूद नहीं है। उसके अलावा जो शार्क हैं, हम कह रहे हैं कि उसकी जो एयर ड्रम हमने कहा मौजूद नहीं है। अब हम बात करेंगे उसकी रिप्रोडक्शन की, तो इसमें जो रिप्रोडक्शन है वो तीन तरीके से होगी। जो शार्क Sharks हैं वो अपने एग को फर्टिलाइज करेंगी internally, but embryo can develop in different ways. अब सबसे पहला है ओवी पैरस, उसके बाद दूसरा है ओवो वीवी पैरस, तीसरे नंबर पे है वीवी पैरस। अब ओवी पैरस क्या है? ओवी ओवा से निकला है, ओवा का मतलब होता है एग, यानी कि ओवी पैरस क्या हो गया, एग लेइंग। ये टेरेस्ट्रियल कंडीशंस में आता है, यानी कि लिव ऑन लैंड। उसके अलावा ये बर्ड्स, रेप्टाइल्स वगैरह में भी होता है ओवी पैरस। अब इसमें क्या होता है कि egg hatch outside the mother's body. इसमें female lay fertilized and unfertilized egg. Female egg देती है, चाहे फर्टिलाइज है या वो अनफर्टिलाइज है। उसके अलावा जो वो एग होता है उसको एक प्रोटेक्टिव कवरिंग ने, उसके इर्द गिर्द एक प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है, the egg surrounded by a protective covering. और फिर क्या होता है, after some time the development of embryo outside the body.
ये था ओविपेरस के शार्क। समटाइम्स कुछ स्पीशीज़ ऐसी हैं कि वो ओविपेरस जो है इस तरह से बच्चे देती हैं। उसके अलावा जो है ओवो विविपेरस, ये थोड़ा सा यूनिक है लेकिन एक प्रोटेक्टिव वे है। अगर हम ओवो विविपेरस की बात करें तो इसमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन आती है, इसमें एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन आती है और ये डक बिल और प्लेटिपस में भी देखी जा सकती है। अब इसमें होता क्या है कि जैसे ही मदर की हम बात करें, फीमेल में इंटरनल फर्टिलाइजेशन स्टार्ट होना शुरू होती है तो जब जो यंग वन की डेवलपमेंट है शेल्ड एग में वो कंप्लीट हो जाती है, तो वो जो एग है वो जब डेवलपमेंट कंप्लीट हो गई, after the development complete shelled egg is laid. जब वो एग लेट हो जाएगा उसके कुछ देर बाद क्या होगा, after some time it hatches to offspring. ये क्या है, ये है ovoviviparous. The embryo develop within the uterus and is nourished by the egg yolk. इसको आसान अल्फाज मैंने आपको बता दिया है कि इंटरनल फर्टिलाइजेशन जब स्टार्ट होगी तो एग शेल जो है जब उसमें डेवलपमेंट एम्ब्रियो की कंप्लीट हो जाएगी तो फिर क्या होगा, मदर उसको लेट कर देगी उस एग को और फिर उसके कुछ देर बाद वो जो है ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस हो जाएगा। तो ये था ओवो विविपेरस। अब विविपेरस की बात करते हैं। विविपेरस क्या है? ये भी एक प्रोटेक्टिव वे है। इसमें क्या होता है कि इसमें जो फीमेल है वो it the female give birth to young one. इसमें फीमेल जो है वो यंग वन को प्रोड्यूस करती है, कोई एग नहीं है इसमें, डायरेक्ट फीमेल नहीं अपने यंग वन को प्रोड्यूस करना है। अब इसमें प्रोटेक्टिव कवरिंग की अगर बात करें तो वो एब्सेंट होती है। वो इसलिए एब्सेंट होती है क्योंकि इसमें जो फीमेल है वो ख़ुद ही अपने बेबी को जो है प्रोटेक्ट कर रही होती है, उसको नरिश कर रही होती है, उसको खुराक की अगर ज़रूरत है तो वो उसकी जो फीमेल है, जो मदर है, उसके प्लेसेंटा के ज़रिए खुराक उसको मिल रही होती है, इसलिए उसमें कोई प्रोटेक्टिव कवरिंग नहीं है। उसके अलावा विविपेरस में चांसेस ऑफ सर्वाइवल ज़्यादा होते हैं। विविपेरस अगर बात करें तो ये मैमल्स में भी देखने को मिलती है। उसके अलावा हमने देख लिया ओवो विविपेरस क्या होता है, विविपेरस क्या होता है। अब इसमें एक टर्म है क्लोका कि the reproductive tract and excretory system and digestive tract empty into a common cloaca. Cloaca का तो आ, सबको मोस्टली पता ही होता है कि क्या क्या है कि a single opening outside the body, a common chamber that has a single opening to the outside, it is known as the cloaca. अब हमने बात की थी Sharks के बारे में बात की थी, अब बात करते हैं रे फिशेस के बारे में। उसके बाद बात करेंगे ओस्टिक्थियस के बारे में। मैंने भी आपको डायग्राम दिखाई थी, अभी हम दोबारा इसको देख लेते हैं। हमने ये डायग्राम देखी थी ये हमने देखी शार्क है और ये क्या है, ये हमने देखा था रे की डायग्राम। अगर रे को थोड़ा एक्सप्लेन कर लें तो इसमें क्या है कि जो रे रे फिशेज होती हैं इसमें जो है इसकी जो बॉडी है वो फ्लैटन्ड है। ये आपको इसकी बॉडी नज़र आ रही होगी, बिल्कुल एक फ्लैटन्ड बॉडी है। उसके अलावा जो इसकी टेल है ये विप लाइक टेल है। विप लाइक का मतलब क्या है कि एक फ्लैजिला की तरह की इसकी टेल है। उसके अलावा ये मोलस्क और क्रस्टेशियंस को खाती है। उसके अलावा अगर देखें तो इसके जो पेक्टोरल फिन्स हैं वो क्या करते हैं कि वो वाटर को प्रोपेल करने में हेल्प करते हैं। अब इसके अगर बाब्स की बात करें वो विनोमस होते हैं। अब वो क्यों विनोमस होते हैं? बाब्स है क्या चीज़? It is a sharp projection, ये एक शार्प प्रोजेक्शन होती है। अब वो विनोमस है कि उसमें कुछ इस तरह का विनम मौजूद होता है कि जो भी कोई प्रीडेटर आता है तो ये अपने आप को उससे बचा सके। वो जो बाब्स हैं वो डिफेंस का काम करते हैं। ये तो हमने देखा रेक। उसके अलावा ये जो थर्ड नंबर पे आपको डायग्राम नज़र आ रही है ये है rat fish, spotted rat fish. एक हमने पढ़ा था कि इसके दो ग्रुप हैं, एक में हमने शार्क के बारे में पढ़ा, स्केट्स के बारे में पढ़ा। अब इसमें हम जो सेकंड ग्रुप है उसमें रेज और रे, रैट फिशेस आती हैं। तो जो रैट फिशेस हैं ये टिपिकली जो है डेप्थ्स में रहती हैं ग्रेटर देन 80 मीटर। और अगर ये अगर इसकी खुराक की बात करें तो ये श्रिम्स और मोलस्क और सी अर्चिन्स को खाती हैं। उसके अलावा कुछ इनकी स्पीशीज़ ऐसी होती हैं जिनके पॉइजनस स्पाइन मौजूद है। इसकी जो फर्स्ट डॉर्सल फिन है उसके फ्रंट पे पॉइजनस स्पाइन भी मौजूद होते हैं। अब हम बात करते हैं Ray-Finned Fishes के बारे में और Lobe-Fins Fishes के बारे में। हमने पहले बात की थी Chondricthyes की, अब हम बात करेंगे ऑस्ट्रिक्थियंस की। अब ऑस्ट्रिक्थियंस का क्या मतलब है? कॉन्ड्रिक हमने पढ़ा था कार्टिलेज, ऑस्ट्रिक का मतलब क्या है? बोन्स। अब इसमें हम बोन्स से रिलेटेड पढ़ेंगे। अब इसमें क्या है, it includes the bony fishes and tetrapods, they have a bony endoskeleton. उसके अलावा इसमें हम कहते हैं कि जो कुछ फिशेज ऐसी हैं कि most fish breathe by drawing water over gills protected by an operculum. अब कुछ फिशेज ऐसी हैं कि जिसमें हम अपरक्यूलम के बारे में पढ़ते हैं। अब अपरक्यूलम क्या है कि एक कवरिंग है फिश के गिल्स, गिल्स के ऊपर जो फिश के गिल को प्रोटेक्ट करता है, और ये ओपन और क्लोज तब होता है जब फिश ब्रीथ करती है या और स्विम नहीं करती, ताकि वो सांस ले सके और रेस्पायर कर सके। हमने क्या देखा कि जो अपरक्यूलम है वो क्या है? The operculum is bony flap of skin bony fishes over their gills that protect the gills. It open and closes to help bony fishes breathe when they are not swimming. एक गिल्स के साथ एक कवरिंग मौजूद है जो गिल को प्रोटेक्ट करती है।
तो ये है अपरक्यूलम। उसके अलावा अगर बोनी फिशेस की बात करें तो हम कहते हैं कि इसमें हम बोन्स को डिस्कस कर रहे हैं तो हम कह रहे हैं कि अपरक्यूलम में चार बोन्स पाई जाती हैं, लेकिन कुछ बुक्स जो हैं उसमें तीन भी लिखा हुआ है, कुछ में चार लिखा हुआ है, बट कुछ में तीन है, कुछ में पाँच है, इसी तरह हर बुक में डिफरेंट बताया हुआ है। <clears throat> उसके अलावा ये फ़िश के जो फेस है उसको जो ये फेशियल प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करती हैं। उसके अलावा जो है ये फीडिंग और रेस्पिरेशन में भी अपना काम करती हैं। अगर फ़िश के गिल्स की बैक साइड की बात करें कि फ़िश के जो गिल्स हैं उसकी बैक साइड पर कुछ लॉन्ग प्रोसेस होते हैं जिनको हम गिल रैकर्स करते हैं कि वो जिन गिल रैकर्स कहते हैं। और गिल रैकर्स का काम क्या है कि वो जो फूड होती है उसको ट्रैप करते हैं। बोनी फिशेस भी स्ट्रीमलाइन बॉडी है, ये मेरीन वाटर में भी रहती हैं, फ्रेश वाटर में भी रहती हैं। उसके अलावा अगर इसमें गिल्स की बात करें तो इसमें जो गिल्स हैं उसमें फोर पेयर्स ऑफ गिल्स मौजूद होते हैं जिनको कवर किया होता है अपरक्यूलम ने। उसके अलावा जो इनके स्केल्स हैं, अब जैसे बाकी फिशेस जो हम पढ़ते हैं उसमें जो स्किन है वो कवर हुई हुई होती है प्लेकॉइड स्केल से, ठीक है। लेकिन जो बोनी फिशेस हैं इसमें प्लेकॉइड स्केल नहीं है, इसमें मौजूद होते हैं टिनॉइड स्केल या फिर साइक्लॉइड स्केल। इसके अलावा जो है बोनी फिशेस ये कोल्ड ब्लडेड भी होती हैं और इसके अंदर टू चैम्बर्ड हार्ट होता है। अब इसमें एक पॉइंट है स्विम ब्लैडर। अब स्विम ब्लैडर क्या चीज़ है? अगर हम स्विम ब्लैडर की बात करते हैं तो जो फिशेस हैं उनकी बॉयंसी को जो कंट्रोल करता है, इसको स्विम ब्लैडर को हम एयर ब्लैडर भी कहते हैं, एयर सैक भी कहते हैं। अब इसका क्या काम होता है, ये, ये जो फ़िश की बॉयंसी है उसको कंट्रोल करता है। इसके अलावा जो ब्लड है, हम कह रहे हैं कि movement of gases from the blood to the swim bladder increase buoyancy, कि जैसे ही गैस फिशेस की अगर बात करें तो उसमें जो गैस की मूवमेंट है वो ब्लड से उसके स्विम ब्लैडर में अगर हो रही है तो वो उसकी बॉयंसी को इंक्रीज़ करेगा। इससे क्या होगा कि वो जो एनिमल है वो ऊपर की तरफ फ्लोट करेगा, ये वो वाटर में फ्लोटिंग करेगा। लेकिन अगर वो जो गैस की मूवमेंट है वो फ्रॉम the blood की बजाय बैक टू the blood हो जाए, कि the transfer of gas back to the blood, इससे क्या होगा कि वो जो एनिमल है वो डूबना शुरू कर देगा, सिंक करना शुरू कर देगा। तो इन सारी चीज़ों को कौन कंट्रोल करता है? उनको स्विम ब्लैडर कंट्रोल करता है। उसके अलावा अगर हम लंग्स की बात करें तो हमने शा, जो Sharks हैं उनमें लंग्स मौजूद नहीं होते, लेकिन जो अर्ली ऑस्ट्रिक्थियंस थे उसमें लंग्स जो थे वो वो पाए जाते थे। उसके बाद जब वो लंग्स रोज़ हुए उसके बाद स्विम ब्लैडर जो थे वो भी एवॉल्व हुए थे लंग्स में से। ये कुछ में देखा गया था और ये बात कर रहे हैं अर्ली ऑस्ट्रिक्थियंस के बारे में। उसके बाद जो लेटर थे उनमें ये सारी चीज़ें एवॉल्व थी, उसमें लंग्स भी मौजूद थे, उनमें स्विम ब्लैडर भी मौजूद थे। लेकिन अगर पहले की बात की जाए तो उसमें ये चीज़ें मौजूद नहीं थीं।
उसके अलावा अगर हम बात करते हैं इसके स्किन के बारे में बोनी फिशेस के, तो इसके जिस तरह Sharks के टूथ लाइक स्केल्स मौजूद थे उसकी स्किन पे, इस तरह जो इसकी स्किन है उस पर शार्क की तरह के स्केल मौजूद नहीं है, थोड़े से डिफरेंट हैं। अब ये जो बोनी फिशेस है इनकी स्किन जो है वो सिक्रीट करती है एक स्लाइमी म्यूकस, एक थिक सा सब्सटेंस होता है जो उसकी बॉडी पे सिक्रीट होता है। अब वो जो थिक म्यूकस है उसका क्या काम होता है कि that reduce drag during swimming, कि जब वो स्विमिंग कर रही होती हैं, जब वो तैर रही होती हैं तो उस पर खिंचाव कम लगे, और वो खिंचाव कम लगे वो किसकी वजह से है, वो उस स्लाइमी म्यूकस की वजह से है कि वो उसको रिड्यूस कर देती है। अब ये आप लोगों के सामने एक डायग्राम है बोनी फिशेस की। इसमें आपको जो है इसका इंटेस्टाइन भी वाज़ेह तौर पे नज़र आ रहा है, लीवर नज़र आ रहा है। उसके अलावा ये आपको लिवर नज़र आ रही है, इसका इंटरनल एनाटमी है, ये इसके गिल्स हैं और आपको ये इसके अपर क्यूलम भी नज़र आ रहा है जिसने गिल्स को कवर किया हुआ है। उसके अलावा ये इसके नॉस्ट्रल्स हैं जिसको ये स्मेल के लिए यूज़ करता है, और ये उसका ब्रेन है, ये स्पाइनल कॉर्ड है। उसके अलावा ये इसकी एनस है, यूरिनरी ब्लैडर है। अब ये जो है ये कॉडल फिन है जो हमने आ, मैंने भी आपको बताया था। कॉडल फिन जो है, टेल फिन जो है ये प्रोपेल करता है, इसको फॉरवर्ड मूव करवाता है। उसके अलावा जो है हमने डोर्सल फिन के बारे में भी पढ़ा था और हमने पेक्टोरल और जो पेल्विक फिन है उसके बारे में भी पढ़ा है। अब जो डोर्सल फिन है ये इसको उसका तवाज़न बरकरार रखता है, उसको बैलेंस रखता है। उसके अलावा आपको ये स्विम ब्लडर भी नज़र आ रहा है। ये डोर्सल फिन जो है स्टेबलाइज़र के तौर पे काम करता है। उसके अलावा ये जो स्विम ब्लडर है ये उसकी बायंसी को कंट्रोल कर रहा होता है। उसके अलावा ये जो पेल्विक फिन है और जो पेक्टोरल फिन है इसका क्या काम होता है, ये भी हमने देख लिया था कि ये क्या करता है, प्रोवाइड करता है लिफ्ट को, provide lift when sharks swim. ठीक है, लिफ्ट प्रोवाइड करता है जब Sharks जो हैं वो स्विम कर रही होती हैं। अब हम थोड़ा सा इसमें डिफरेंस देख लेते हैं रे फिन और लोब फिन्स। ये जो रे फिन और लोब फिन्स हैं ये क्या हैं, ये सब क्लासेस हैं। अब ये सब क्लासेस किसकी हैं, ये सब क्लासेस हैं ऑस्ट्रिक्थियंस की। जो रे फिन और लोब फिन्स हैं इसमें हम एक्टिनोपेटेरिजाई इसको बोलते हैं और लोब फिन्स को सार्कोपेटेरिजाई बोलते हैं। अब अगर एक्टिनोपेटेरिजाई की बात करें यानी कि Ray-Finned Fishes, तो इसमें क्या है कि ये फ्रेश वाटर में भी रह रही होती हैं, मेरीन वाटर में भी रह रही होती हैं। इसके अलावा जो इनके फिन्स हैं वो फ़ैन की तरह के नज़र आते हैं, पंखे की तरह के होते हैं, और उनके जो डॉर्सल फिन्स हैं वो स्पाइनी होते हैं। अगर सार्कोपेटेरिजाई की बात करें तो ये एयर में भी रहती है, वाटर में भी रह रही होती है। इसके जो फिन्स हैं वो फ्लैशी होते हैं, और क्योंकि हम कह रहे हैं ये लूप फिन्स हैं, अब ये लूप फिन्स क्यों हैं, क्योंकि इनकी जो शेप है वो लूप शेप्ड होती है।
उसके अलावा इसमें जो है आ, हमने लो फिन्स की अगर बात करें तो इसमें क्या था कि जो end of the Devonian period था उसमें ये कम्प्लीटली तौर पर जो है वो कम होना शुरू हो गए थे। दे कम्प्लीटली ड्वेंडलिंग ड्वेंडलिंग का मतलब होता है कि कम होना, ये कम होना शुरू हो गए थे, सिर्फ इसके तीन लीनिएज सर्वाइव थे। अब अगर इसके पहले लीनिएज की बात करें तो इसमें क्या था, इसमें सीलाकंथ था, जो फर्स्ट लीनिएज है उसमें सीलाकंथ आता है। अब ये सीलाकंथ कब आ, कौन से दौर में आया था, ये about seventy five million years ago पहले की बात है। अब सीलाकंथ की अगर बात करें तो ये 1938 में एक फिशरमैन था, उसने इसको पकड़ा था वेस्टर्न इंडियन ओशन में, ये तब वहाँ पे नज़र आई। उसके बाद ये इसकी जो सेकंड पॉपुलेशन थी वो आई थी 1999 में। पहली पॉपुलेशन 1938 में देखने को मिली, उसके बाद दूसरी जो थी वो 1999 में, और वो कहाँ पे थी, वो Eastern Indian Ocean near Indonesia, Indonesia के करीब एक ओशन था ईस्टर्न इंडियन ओशन जिसका नाम है, वहाँ पे इसकी एक पॉपुलेशन देखने को मिली। ये इसकी पहली लीनिएज है। जैसे ये ये आप देख रहे हैं सीलाकांत की डायग्राम, ब्लू कलर की जो आपको नज़र आ रही है डायग्राम, ये सीलाकांत की डायग्राम है, ये इसकी फर्स्ट लीनिएज है। अब जो इसकी सेकंड लीनिएज है उसमें लंग फिश आती है। ये इसकी सेकंड नंबर पर जो डायग्राम आपको नज़र आ रही है ये क्या है, ये लंग फिश की डायग्राम आपको नज़र आ रही है। अब जो ये सेकंड फ़िश है इसमें सिक्स सिक्स स्पीशीज़ जो हैं वो देखने को मिलती हैं। उसके अलावा थ्री जेनरा हैं। अब जो है ये कहाँ पाई जाती है, ये साउदर्न हेमिस्फेयर में पाई जाती है। अब साउदर्न हेमिस्फेयर जो है वो क्या है, इसमें जो थर्टी टू कंट्रीज़ आते हैं साउदर्न हेमिस्फेयर में, उसमें कंट्रीज़ में ब्राज़ील शामिल है, साउथ अफ्रीका है, अमेरिका है, अंटार्कटिका है, ये सारे साउदर्न हेमिस्फेयर में आते हैं। पहले तो जो लंग फिशेज देखी गई थी वो ओशन में इवॉल्व हुई थी, लेकिन आज के दौर में अगर देखें तो ये फ्रेश वाटर में भी पाई जाती हैं, पॉन्ड्स में, स्वैम्प्स वगैरह में ये मिल जाती हैं। उसके अलावा अगर लंग फिशेस के गिल्स की बात करें तो इनमें गिल्स मौजूद थे जिनको ये गैस एक्सचेंज के तौर पे इस्तेमाल करते थे, और ये हम ऑस्ट्रेलियन लंग फिश की बात करें। उसके अलावा कुछ कुछ दफ़ा ऐसा होता था कि जो जब ड्राई सीज़न आ जाता था, जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती थी, इनको पानी कम मिलता था, पॉन्ड जो थे वो बिल्कुल खुश्क हो जाते थे, तो ये जो लंग फिशेस थी ये क्या काम करती थी कि ये बोरो हो जाती थी, बोरो टू the mud. उसके बाद क्या होता था, ये छुप जाती थी, ऐसे इलाकों में चली जाती थी जहाँ पे जो है ये टॉर्पर की स्टेट इख्तियार कर लें। फिर जिस जैसे ही जो है वो सीज़न बिल्कुल ठीक होता था ये वापस जो है पॉन्ड में आ जाती थी। उससे पहले ये टॉर्पोर की हालत में होती थी। इसके अलावा अगर इसके थर्ड लीनिएज की बात करें लोन लोबफिन्स की, तो डेट सर्वाइव टुडे, और ये बहुत ज़्यादा जो है इसमें Diversity पाई गई थी सीलाकंथ और लंग फिशेस से। जो थर्ड लीनिएज था उसमें सीलाकंथ और लंग, लंग फिश से ज़्यादा करेक्टर्स मौजूद थे, और ये ड्यूरिंग मिड डेवोनियन पीरियड के दौरान की बात है। अब इसमें जो vertebrates आए थे उनमें लिम्स भी मौजूद थे और उनमें फीट भी मौजूद थे, ठीक है। और जो पहले थे हमने उसमें ना लिम्स की बात की है ना ही फीट की बात की है, हमने पहले बोन, जाज इन चीज़ों को डिस्कस किया है। इसके अलावा अब हमने जो बात की है इसमें vertebrates में लिम्ब और फीट मौजूद थे। अब इसको कहा जाता है, इनको टेट्रापोड्स कहा जाता है, लीनिएज that include humans. अब ये जो टेट्रा, टेट्रापोड्स हैं इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में डिटेल में पढ़ेंगे। आज लेक्चर में हम लोग सिर्फ अभी इसको टेट्रापोड को इतना ही पढ़ लेते हैं कि vertebrate with limbs and feet. Next lecture जब हम देखेंगे उसमें हम इसका ओरिजिन्स क्या हैं, उसके करेक्टर्स क्या हैं, उनको देखेंगे और इसमें कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म, कौन-कौन से एनिमल्स आते हैं, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। अगर आ, थोड़ा सा लेक्चर को रिवाइज़ कर लें तो इसमें आज हमने पढ़ा है ओरिजिन ऑफ बोन क्या है, उसके जाज जो हैं उसकी एवोल्यूशन कैसे थी कि गिल आर्चीज जो थी दो वो मॉडिफाइड हुई थी और उन्होंने उन्होंने मॉडिफाइड होकर स्कल के साथ क्या किया, जाज बना दिए। उसके बाद हमने लेटरल लाइन सिस्टम के बारे में पढ़ा कि उसकी मॉडिफिकेशन हुई, उसके अलावा हॉक्स जीन्स जो थी उनकी डुप्लीकेशन हुई। उसके बाद हमने क्या पढ़ा है, उसके बाद हमने Gnathostomes कुछ करेक्टर्स को देखा है और हमने Chondricthyes को देखा है, Sharks के बारे में पढ़ा है, शार्क की बॉडी जो है स्ट्रीमलाइन है, ये मेरीन है, उसकी रिप्रोडक्शन क्या है, ये सारी चीज़ें हमने देखी हैं। उसके बाद हमने Osteichthyes के बारे में पढ़ा है, Osteichthyes का हमने अपर्कुलम, स्विम ब्लैडर इन सबको डिटेल में देखा है। उसके बाद अब हमने Ray-Finned Fishes के बारे में पढ़ा है और हमने लॉब फिन्स जो हैं इनमें देखा है कि इनमें कौन कौन सी चीज़ें डिफरेंट हैं, इसमें कौन कौन से लीनिएज मौजूद हैं। और हमने एंड पे टेट्रापोड के बारे में भी डिस्कस किया है थोड़ा सा कि टेट्रापोड जो है वो क्या था कि इसमें जो है लिम्ब मौजूद थे और फीट्स मौजूद थे। तो ये आज का हमारा लेक्चर है। बाकी इंशाल्लाह हम जो है नेक्स्ट लेक्चर में अपने टेट्रापोड के बारे में।